तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 11th का जो physical education का पेपर हुआ था उसके सॉल्यूशन को। morning shift का था, तो evening shift वाले स्टूडेंट ध्यान से देखेंगे, ठीक है। काफ़ी बच्चों की क्वेरीज थी सर हिंदी मीडियम में एमसीक्यू क्वेश्चन समझा दीजिए, ठीक है, तो ध्यान से देख लो। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक एथलीट नियमित रूप से प्रशिक्षण में भाग लेता है, लेकिन एथलीट पिछले एक महीने में प्रशिक्षण के दौरान बहुत आलसी है और उसके कारण उसका प्रदर्शन नीचे जा रहा है। प्रदर्शन में गिरावट के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जिम्मेदार है? तो यहाँ पर भागीदारी का सिद्धांत जो है वो जिम्मेदार होगा, ठीक है। घ ऑप्शन, सक्रिय भागीदारी का सिद्धांत, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में हमको ए बी सी डी में आंसर देना है। अभिकथन, टीम विश्वास ने एक टूर्नामेंट में सभी मैच जीते क्योंकि टीम विश्वास के सदस्यों ने समूह की ज़रूरतों को अपनी ज़रूरतों से ऊपर रखा, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है, तभी जीता। कारण, बेहतर टीम सामंजस्य वाली टीमों का जीत का उत्कृष्ट रिकॉर्ड होता है, ये भी सही है। तो बेहतर टीम सामंजस्य के कारण ही विश्वास टीमें सभी मैच जीतती हैं। तो कहने का मतलब खा ऑप्शन राइट हो जाएगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या है, ठीक है, जबकि इंग्लिश मीडियम में ए ऑप्शन होगा, ये चीज़ ध्यान में रखना। अगला क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, दिए गए चित्र में अक्ष और सतह को पहचानें। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है, वर्टिकल अक्ष और हॉरिजॉन्टल सतह। इंग्लिश में सेम, फर्स्ट में डी है आपका, सेकंड में आपको ए लगाना है। यहाँ ए क्यों लगा रहे हो? क्योंकि यहाँ पर both A and R are true and R is the correct explanation of A, आपको ए लगाना है, लेकिन हिंदी मीडियम वाले ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर वो बात सेकंड ऑप्शन पे है, ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए की व्याख्या है, ध्यान रखेंगे। हिंदी वाले बी लगाएंगे, इंग्लिश वाले ए, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड, थर्ड में आपका ए है, ठीक है। आगे थर्ड का अथवा वाला दृष्टिबाधित छात्रों के लिए है। घुटने के जोड़ का आकुंचन और विस्तारण किस अक्ष और सतह पर होता है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है ए, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फोर, खेलो इंडिया कार्यक्रम को अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए कितने कार्य क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो बारह का ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित को मिलाएँ। ओलंपिक गान, तो ये आपका फोर से है, ठीक है। उसके बाद में ओलंपिक प्रतीक, ये आपका फर्स्ट से है। ओलंपिक आदर्श वाक्य, ये आपका सेकंड से है। ओलंपिक ध्वज, ये आपका थर्ड से है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट का फोर, सेकंड का फर्स्ट, थर्ड का सेकंड और फोर का थर्ड, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे, महर्षि पतंजलि के अनुसार यम में बाहरी दुनिया के प्रति कितने आचार संहिता या नैतिक अनुशासन शामिल हैं? पांच हैं, ठीक है। अगला, धमनी का नाम पहचानिए जो ऑक्सीजन रहित रक्त ले जाती है, तो फेफड़े की धमनी, ठीक है। अगला, इंग्लिश मीडियम में भी सेम, थर्ड के अथवा में ए, फोर्थ में ए, फिफ्थ में डी, सिक्स में डी, सेवन में बी। आगे क्वेश्चन नंबर एट, पचास मीटर दौड़ डैश का एक उदाहरण है, साइकोमोटर टेस्ट। क्वेश्चन नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा स्वास्थ्य संबंधी फिटनेस का घटक नहीं है? तो फुर्ती। अगला, डैश में सामान्य मानसिक क्षमताओं जैसे कि तर्क, सीखने, समस्या को सुलझाने और अनुकूल व्यवहार की हानि शामिल है, जिसमें रोजमर्रा के सामाजिक और व्यावसायिक कौशल शामिल हैं। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन होगा? बौद्धिक विकलांगता, क्योंकि मानसिक क्षमताओं की बात कर रहा है, ठीक है। दसवें में ए हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन, जब शरीर का हिस्सा मध्य रेखा से दूर जाता है उसे डैश हरकत कहते हैं, तो अभिवर्तन। बारहवां, निम्नलिखित में से कौन सा ओवरलोड का लक्षण है? बेहतर प्रदर्शन। अगला, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आप अपनी कक्षा के विद्यार्थियों को उनकी लंबाई के आधार पर किस परीक्षण द्वारा वर्गीकृत कर सकते हैं? तो एंथ्रोपोमेट्रिक परीक्षण। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा अष्टांग योग का छठा तत्व है? तो आपने योग का तत्व पढ़ा होगा, याद किया होगा, तो छठे नंबर पर आपको कौन सा मिलेगा? सी, धारणा। ठीक है, इंग्लिश में भी सेम। क्वेश्चन नंबर एट, एट में बी, नाइन डी, टेन में ए, इलेवन में डी, ट्वेल्व में डी, थर्टीन में बी, फोर्टीन में सी। ठीक है, आगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, डैश एक व्यक्ति की शरीर की दिशा को तेजी से और सटीक रूप से बदलने की क्षमता है, उसे क्या कहते हैं? फुर्ती। सिक्सटीन, डैश एक उपकरण जिसका उपयोग किसी व्यक्ति की विशिष्ट विशेषताओं को मापने के लिए किया जाता है, परीक्षा, उसी को परीक्षण बोलते हैं। ठीक है। सत्रह, निम्नलिखित में से कौन सा नियम का हिस्सा नहीं है? सत्य। अट्ठारह क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सुयोग्यता का घटक नहीं है? प्रदर्शन सुयोग्यता, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, बाकी आगे क्वेश्चन है। Question number fifteen C option है। Question number sixteen A option है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में बी है। क्वेश्चन नंबर एटीन में सी है। ये इसमें नहीं लगाना था, सॉरी, इसमें लगाना था। ठीक है, एटीन का सी है। ठीक है, सेवनटीन में बी है, ध्यान रखना। आगे ये क्वेश्चन है। ठीक है, ऐसे देख लो और तैयारी कर लो सही से, पेपर है आपका आज। तो टोटल बच्चों ये कंप्लीट हुआ पूरे पेपर का सॉल्यूशन। आप चैनल पर या फिर कमेंट में लिंक मिलेगी, विजिट करके वहाँ से आप देख सकते हो और तैयार कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.